CBSE Board परिक्षाओं को लेकर लंबे समय से चर रहे संशे पर आज विराम लग गया प्रधन मंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में मंगलवार को इस मुद्दे पर एहम बैठक हुई जिसमें CBSE की बारवी बोर्ड की परिक्षाओं को रद करने का बड़ा फैसला लिया गया पीम मोदी ने आज राज्यों और अन्य स्टेक होल्डर्स के साथ इस पर व्यापक चर्चा के बाद परिक्षा को रद करने का फैसला लिया बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि बच्चों की सुरक्षा और सेहत सर्वो परी है ऐसे माहौल में बच्चों को तनाव देना उच्चित नहीं है उन्होंने ये भी कहा कि बच्चों की जान खत्रे में नहीं डाल सकते हैं बैठक में प्रधानमंत्री ने CBSE अफसरों से कहा कि CBSE बारवी कक्षा के छात्रों के रिजर्ट को वेल डिफाइंड मानदंडों के अनुसार समय बद तरीके से तैयार किया जाए प्रधान मंत्री ने कहा कि CBSE की बारवी की परिक्षा पर फैसला छात्रों के हित में लिया गया है उन्होंने कहा कि COVID-19 ने अकादमिक केलेंडर को प्रभावित किया है और बोर्ड परिक्षाओं का मुद्दा छात्रों, अभिभावकों और शिक्षकों में अत्यध्विक चिन्ता पैदा कर रहा है जिसे समाप्त किया जाना चाहिए PM ने कहा कि देश भर में COVID-19 की स्थिती अभी बनी हुई है जबकि देश में संख्या कम हो रही है और कुछ राजय प्रभावी सुक्षम नियंत्रण के माध्यम से स्थिती का प्रबंधन कर रहे हैं वही कुछ राजयों ने अभी भी लॉकडाउन का विकल्प चुना है ऐसे महौल में छात्रों के स्वास्थे को लेकर छात्र अभिभावक और शिक्षक स्वाभाविक रूप से चिन्तित हैं पी-म ने कहा कि ऐसी तनाव पूर्ण स्थिती में छात्रों को परीक्षा में बैठने के लिए मजबूर नहीं किया जाना चाहिए किवार्ण स्वागने केली होती कि सिब्सक्राइब चाहिए त्या संदर्बा मदे नौन एग्जामनेशन डूट अपन पहावा त्या मदे काई एक सुत्र ता अन्ता अलिपजे सले राज्जा मदे ही सुधा मागने आमी त्या वैला केली होती आणि त्या प्रमाणे केंद् हीन राजिन स्वाचि परिशिति है आनि हा परिश्थी मदे विध्यर तेना दोहरी भुमी का लड़ावे लागने दोन ठीकाानी उद्ध लड़ावा लागने एक का है टिकानी पैंडे Mitt शिती लाड़तलtım दूसर्य ठीकानी विद्धेर अन्चा, अभ्या सुदक संडर्बा मदे महारश्य शासन सुधा एला काळा मदे बारावी संडर्बामदे जापला राज्याच्य परिक्षा सब्सक्राइब दर्शकों अगर आपको अपना आडवर्टिस्मेंट हमारे चैनल में देना है तो आप आखिर में दिये गए मुबाइल नंबर पर कॉंटाक्ट कर सकते हैं आपका अडवर्टिस्मेंट हमारे चैनल पर दिखाया जाएगा धन्यवाद यदि कोई व्यक्ति भाड़े पर रूम देख रहा है या रूम खरीदना चाहता है तो रूम मालवानी गेट नंबर साथ पर अवेलेबल है रूम के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं या वाट्साप कर सकते हैं हमारा मोबाइल नंबर है 8286253685 धन्यवाद